गुड मॉर्ने स्टोडेंट बेटा जी आज तो उसी शुरू करने जा रहे हैं अपनी पंजाबी दी पार्ट पोस्तक विच उपागती जा ते पागती जे विच अहीं लेंगे आने कहानी है तो सब तो पहला हाँ देखो कहानी है कि ये सांच जिदा ही के सार करांगे बेटा कहानी शुरू कर देखो कि सांच कहानी पंजाबी दे परसीद कहानी का सुजान सिंग दी लिखी रचना है इस कहानी विच एदस्या गया है कि किस तरह हम दर्दी दे पार एक दुझे विच सांच पैदा कर दे हम ते इस हम दर्दी दे कारन ही असे एक दुझे नू दे रूप विचे पशान देहा कहानी विच असी वेक देहा कि परफैसर एम एल मल होतरा कुछ सोच दे सोच देहा कालज विचु निकल के कालज दे पकी सडक तक जान लई उसनो कुछ कच्चे रोड़यां पढ़ेते उच्चे निमी रस्ते तो लंगना पेंता सी जिस कारके ओ साइकल जलाउन लई काफी जोड लगाऊं तो बाद ही पकी सडक तक पाउंसता सी जेठ मही ने दी दो पहर बीत जान तो बाद वी आत दी गर्मी पहर रही सी कुछ सवानियां गुर्दवारे दे वड़े दरवाजे दे बाहर दरें कहे ठाख लोके ते कुछ सडक उत्ते बने बस स्टैंड विच खलोके बस नू उड़ी करें आ साथ ठीक है बेटा अग्या तो भी पहरा चेंज करना है केंदे कि अग्ये टलान वाली सडक हों दे कारण परफैसर ने उसनों बड़ी ही असानी नाल पार कर लिया ते देलवे दा फाटक पार करके ओ काफी अग्ये लंग गया गर्मी कारण सडक दी लुक पिगली होई सी ते जिसनाल परफैसर पसीनों पसीनी हो चुका सी केंदेने कि फिर प्यारे चेंज करना बेटा इनने नू एक लाल चीरे वाला नौजवान खड़खड करदा साइकल उत्ते उस कोलों दी लंग गया कहानीकार सोचदा है कि पता नहीं उस नौजवान की पाज़ड पर ही होई है पाज़ड मतलों की जल्दी पर ही होई है पहला ता ओ सोचदा है कि ओ वी उस तो अग्ये लंग जावे पर बाद विच उसने एक ह्याल शाड़ देता जिसा ही मुस्ली कर देने कि हाट तो कोई अ अग्ये ओ तो अग्ये लगा दिकोशिश कर दिया इससे तरह लेखकर ने वी कहानीकार ने भी सोचिया कि मैं अग्ये जड़ा साइकल लगा लन दा पर उसने गर्मी दे करके एक ह्याल जड़ा इशाड़ दा उसनों इस समय एक पार्ती लीडर दा एक अथन जाद आया कि साइकल वी अजे को जिको लोकान दे को रही सी इस करके साइकल नू गरीब दी सवारी कहना वी उसनों गल्त जापता सी इस तो उसनों अपनी गरीबी दा एहसास हुन दा सी जो के उसने चिट्टे कपड़ें वीचे लोकाई होई सी चिट्टे कपड़ें वीचे लोकान दा म लगा ही पर फेर वी उस समय वेच पैसे बहुत काट मिल दे ही ते मीने दे एंडली दिना वेच गजा रहा होना मुश्कल हो जानदा ही इंदे के कुछ दिर बाद एक बास तूर अड़म दी होई उसको लो दी लंगी ते उसने आपने समने एक बुड़ी ओर्त नू तुर दी जान दी वेच या उसनों लगया जी वे उसने साइकल सवार नू कुछ क्या होए मतलों बुड़ी माई जान ले ही ते उस तो पहला साइकल सवार क्यों कि उली जड़ा कहानी कार की उस तो अग्गे जा रहा ही ना अग्गे लंग गया ते के लिए उस बुड़ी माई ने उस उस वाल वेक के अग्ये लंग गया जदू नोजवान ने उस बुड़ी मदद लई साइकल ना रोक्या ता ओहो उसनू पत्थर दिल इंसान लगा किसनू परफेसर नू पत्थर दिल इंसान लगा या उसनू अपना आप वी चंगाने लगा क्योंकि उसने एक मुहताज औरत द ने किती तो यह सोच के परफेसर वीचे तरस दिपामना पैदा होई ठीक है नास्ट पैरा चेंज के जदू ओ मुड़ के माई कोल गया ता उसनू पता लगा कि उसने बागा वाले कोल सहेडे जाना है पर परफेसर सोच रहा है सी कि माई ने उस सहर जाना है जो के उत्थो मी मील को वीथ ते सी मील को वीथ मतल दूरी ते सी पर बागा वाला ता उस उत्थो नौ मील दी दूरी सी ठीक है उत्थ की ही कि नौ मील दी दूरी तक सी माई बहुत कमजोर ते बुड़ी सी उसनू दिख़दा भी बहुत काट सी और नंगे प्यारी तप दी तू पवेचे ख श्री गंदे पर दिल मिचक मतर्छाब हो गया थी ठीक है बेटा नेस्ट है इन्द परफैसर अपने कार दी गरीबी दे कारण उसनू अपने कार ले जान जोगा नहीं सी ते ना ही उसनू कराया देखे बस ते बठान जोगा सी उस दी जेब विच सिरफ तीर पेशन जो के उसने अपने बेटे लई रास लेके जान लई रखे सा फिर परफेसर ने अपने आपनो फस्या होया समझ के मजबूरी विच उस गंदे थैले नो साइकल ते टंग गया ते उसनो अपनी बांदा सहारा दे क कैरियर ते बठाया मतलब जड़ी पिछली सीट उन दी ना साइकल दी ओधे बठाया सहर दे मोड तो आके परफेसर ने माई नू अपने साइकल तो अतारया ते उस दा थैला फड़ा देता मतलब उनने ओधे तक ही जाना ही ठीक है एनने नू बागा वाले दी बस आई ते ज जल्दी ही चलेगी परफेसर माई दी पैसे नाल मदद ना कर सकया इस गाल दा उसनों बहुत दुख सी जदू ओ तुरन ही लगा सी ता लाल चीरे वाला शेहर मोड आम दा है ओही लाल चीरे वाला जड़ा की मतल जड़ा कहानी का नी उस तो बहुत तेज साइकल चला के अग उस दे सैकल उते बैठ जावे ठीक है उसने ता बागा वाले ही जाना है पर उसनों अगे सहेडे तक शाड़ावेगा परफेसर ने अपना सैकल खड़ा कीता ते माई नू चुक के लाल चीरे वाले दे साइकल ते चड़ा देता ते उस दा थैला उस दे सैकल दे हैंडल नाल टांग देता लटका देता जा लमका देता चीरे वाले ने परफैसर नुँ इस तरह वेख्या जीवे उसनु ओ आपड़ा उप्रा मतों बेगाना समझदा सी ओहो उस दा कोई अपना ही होए मतों चीरे वाले दनाल वी ओ दनाल हम दर्दी पैदा होगी चीरे वाले दे मान दे वेचे परफैसर वास्ते हम दर्दी पायदा होगी पहला ओनू बिगानना लगदा सी पर ओनू इसा लगदा कि हुनू अमिरा अपना में ठीक है ओ मुवुता कुछ ना बोलिया पर ओ उहो उसने अखा ही अखा ना परफैसर ना सांज पालाई आते परफैसर ने भी ए मैसूस क कि जीवे उसने माई नू किराया ना देन ते उसनू उसदी मंजल तक ना पचान दे काटे नू पूरा कार लिया होगी तो दुन्ना दे मानवेचे एक हम दर्दी दी सांज पालाई होगी क्योंकि जड़ा कहानीकार ही ओ दी मजबूरी ही ओन कराया ने दे सके आ है बुड़ रस्ता जड़ा ही लाल चीरे वाले नौ जवान ने ठीक है इस तरह हाँ डेका निदास आर तो ही नहीं लिखना हो सकता है कि यह जरता नू दस नमबरां दावे यह भी मैं तो क्लियर करवादांगी ते इनू अच्छे तरह लिखना ना काफी मतल काट कुट के सिंपल लेंग ना सिरुफ कहानिया दे सार ही आने इस करके रहे ताम मैं रिटन कराता है नहीं तो मैं औरल ही जड़ा सार मैं तरह दस दिन यह बट हून मैं रिटन करवाया तो यह तो बोत ही त्यानल वेख लेना दि लिख लेना बड़ अच्छी तरह पढ़के नों रडी कर लेना ठीके झाल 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 झाल